ऑलराइट, सो I guess कैसे हो आप सब। आज की वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं shri ram college of commerce का। जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में कहा था कि अब से हम स्टार्ट करने वाले हैं रिव्यू सीरीज, जिसमें मैं ट्राई कर रहा हूँ कि हर college को कवर कर सकूँ दिल्ली यूनिवर्सिटी के एंड आपको आपके सामने एक रियल पिक्चर रख सकूँ हर college की कि क्या उसकी प्लेसमेंट है, इंटर्नशिप्स, सर्टिफिकेशंस वगैरह क्या है, ए टू जेड सब कुछ बता सकूँ हर college के बारे में जो भी दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर एफिलिएटेड है। तो बढ़ते हैं इसी के साथ आज की वीडियो में। तो सबसे पहले श्री राम college के बारे में स्टार्ट करने से पहले ये जान लिया जाए कि कब ये इस्टेब्लिश हुआ था दिल्ली यूनिवर्सिटी में। तो ये इस्टेब्लिश हुआ था 1926 के अंदर, तो लाइक ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 100 साल होने वाले हैं shri ram college of commerce को इस्टेब्लिश हुए, ठीक है। तो यार पहली चीज़, SRCC एक ऐसा college है जो कॉमर्स फील्ड के अंदर नंबर वन आता था, आता है एंड I guess आता रहेगा। And why it is so, तो पूरी वीडियो में डिकोड करने वाले हैं। तो यार सबसे पहले जब भी कॉमर्स फील्ड की बात की जाती है तो हर बच्चे के दिमाग में एक ही college स्टक करता है कि SRCC, एंड ये मेरे दिमाग में भी स्टक किया था जब मैं अपने ट्वेल्थ में पढ़ रहा था। तो लाइक एक ही आइडिया, एक ही college सामने था कि SRCC, जिसकी वजह से मुझे पता था कि दिल्ली यूनिवर्सिटी जाना है, कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में मुझे एडमिशन लेना है because SRCC Delhi university में है एंड मुझे SRCC में एडमिशन लेना है। बट अनफॉर्चुनेटली नहीं मिला, तो क्या हुआ, कोई दिक्कत नहीं है, because सबके बस की बात होती तो है बट मिलता किसी किसी को है, because cut off काफ़ी आई रहती है, आप डिजर्विंग होते हो फिर भी नहीं मिलता, ठीक है। Don't be disheartened कि आपको SRCC नहीं मिला अगर इस बैच के हो, एंड अगर आने वाले बैच के हो तो अपना हंड्रेड परसेंट या टू हंड्रेड परसेंट दो अगर SRCC क्रैक करना है। तो बढ़ते हैं कोर्सेज की तरफ। क्या क्या कोर्सेज SRCC प्रोवाइड करता है। तो सबसे कम कोर्सेज यही college प्रोवाइड करता है, जो कि सिर्फ दो course, BCom honours and economics honours. इसके अलावा कोई कोर्स प्रोवाइड नहीं करता, जो इसको सबसे अलग बनाता है बाकी college से, because बाकी कॉलेजेस के अंदर आपको बहुत सारे कोर्सेज देखने को मिल जाते हैं, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स देखने को मिल जाते हैं, बट कॉमर्स की फील्ड के अंदर ही ये college स्पेशलिस्ट है एंड इसकी वजह से सिर्फ दो कोर्स ही प्रोवाइड करता है। तो लाइक अगर आप किसी और कोर्स परस्यू करना चाहते हो तो SRCC आपके लिए ऑप्शन नहीं है। एंड थर्ड चीज़, मैथ्स इंपॉर्टेंट है अगर आपने SRCC जाना है। Why important? Because BCom honours करने के लिए आपको मैथ्स ज़रूरी है। पूरी दिल्ली यूनिवर्सिटी में किसी भी college से आपको बीकॉम ऑनर्स करनी है तो maths is compulsory, and economics honours के अंदर तो मैथ्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इकोनॉमिक्स ऑनर्स के अंदर आपकी टॉप फोर में मैथ्स होनी चाहिए एंड बीकॉम ऑनर्स के अंदर आपकी एडिशनल हो चाहे फिर मेन में हो, डजेंट मैटर, बट मैथ्स होनी ज़रूरी है। तो लाइक अगर आपने मैथ्स ली हुई है ट्वेल्थ के अंदर तो definitely SRCC is the option for you, and अगर नहीं ली हुई तो SRCC is not option for you, because without maths you can't enrol yourself into SRCC. अब बढ़ते हैं SRCC की फैकल्टी की तरफ। क्या फैकल्टी है, किस तरह का टीच टीचिंग लेवल एक्सपीरियंस वगैरह है, उसके बारे में बात करते हैं। तो यार देखो, मेरा क्या मानना है कि फैकल्टी हर college की अच्छी होती है। वाई? Because आप टीचर्स को जज नहीं कर सकते, because जितनी भी दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस हैं उन सभी के अंदर जितनी भी फैकल्टी है सभी अच्छे क्वालिफाइड है एंड सभी के पास अच्छी अच्छी डिग्रीज हैं, उन्होंने एम फिल कर रखी है हर अपने सब्जेक्ट में या फिर पी एच डी कर रखी है, लाइक अपनी अपनी फील्ड के मास्टर्स है सब। तो फैकल्टी को इस तरह से हम जज नहीं कर सकते, बट स्टिल अगर SRCC के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो नंबर वन फैकल्टी आती है कॉमर्स डिपार्टमेंट के अंदर एंड पूरे दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर सबसे बड़ा कॉमर्स डिपार्टमेंट SRCC के अंदर ही है एंड ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 80 के आसपास आपको स्टाफ मिल जाता है और जो हाईली क्वालिफाइड है, सभी ने अच्छी अच्छी फील्ड कर रखी है, अपनी अपनी फील्ड के मास्टर है, सभी ने अच्छी अच्छी डिग्रीज ली हुई है, ठीक है। तो लाइक अच्छे लेवल की ग्रेजुएशन आप कर सकते हो एंड आपको अच्छे लेवल की नॉलेज मिलती है and at the end it depends upon you कि आप कितना लेवल का पढ़ते हो एंड उसी लेवल के आप क्वेश्चन पूछते हो तो लाइक आपकी नॉलेज एड ऑन होगी। तो ऐसा नहीं है कि आप किसी और college में तो फैकल्टी आपको बेकार मिलेगी, फैकल्टी हर college की बहुत बढ़िया होती है। इट डिपेंड्स अपॉन यू आप किस तरह से उस फैकल्टी को लेते हो एंड आप किस तरह से उन फैकल्टी का यूज़ करते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एंड जो खास बनाती है SRCC को एंड ऑलमोस्ट सभी टॉप college जो टॉप नॉच college है, वो है कि जिस college के अंदर जो टीचर्स पढ़ा रहे होते हैं, जो बुक्स पढ़ा रहे होते हैं, वो उन्हीं के द्वारा लिखी होती है। तो लाइक वो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस होता है टीचर्स के लिए भी एंड स्टूडेंट्स के लिए भी कि लाइक मैंने बुक लिखी है फॉर एग्जांपल एंड वही बुक मैं college में पढ़ा रहा हूँ, तो लाइक वो बहुत अच्छा कनेक्शन बिल्ड करती है स्टूडेंट्स और टीचर्स के बीच में। तो लाइक जो टीचर्स आपको फॉर एग्जांपल फाइनेंशियल अकाउंटिंग पढ़ा रहे हैं तो जिस बुक से पढ़ा रहे हैं वो उन्हीं टीचर्स ने लिखी होती है। तो ये SRCC को खास बनाता है। एंड जो भी टॉप नॉच college है जैसे हिंदू, हंसराज, रामजस, किरोड़ीमल, सेंट स्टीफन हो गया, मिरांडा हाउस हो गया, तो इनमें जनरली आपको ये चीज़ देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी बढ़िया होती है, ठीक है। तो नेक्स्ट चीज़ पे हम बढ़ते हैं, fest, society culture and events, जो कि सबसे बड़ा रोल प्ले करते हैं आपको ओवरऑल बिल्ड करने में, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में। तो उन चीज़ों पे फोकस करते हैं। तो हमने बड़ा फैकल्टी कोर्स वगैरह के बारे में देख लिया है and next is society culture. आपको किस तरह का कल्चर यहाँ पर मिलने वाला है? नो डाउट आपको बहुत बढ़िया कल्चर मिलेगा, आपको डाइवर्सिटी नेक्स्ट लेवल की मिलेगी बिकॉज पूरे इंडिया से हर कोने से आपको बच्चे देखने को मिलेंगे एंड जो आपका एक्सपोजर होगा, एक्सपीरियंस होगा और जो डाइवर्सिटी आपको मिलेगी वो और कोई college में देखने को शायद ना मिले बिकॉज हर कोने से टॉप नॉच बच्चे आते हैं एंड कट ऑफ आपको पता है कि हाई रखी होती है, जिसकी वजह से वही बच्चे इस college को क्रैक कर पाते हैं जिनका नेक्स्ट लेवल माइंडसेट होता है एंड नेक्स्ट लेवल उनकी प्रिपरेशंस होती है। तो डिफरेंस बनाने के लिए societies are the one of the most important criteria या फिर कह सकते हैं चीज़ है college के अंदर जो आपको दूसरों से अलग करती है बिकॉज SRCC के अंदर सभी 98, 99, 100% वाले आने वाले हैं, तो अलग क्या बनाएगी उन्हें, वो होता है सोसाइटी कल्चर। अब आपके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग हर college के अंदर अलग अलग टाइप की सोसाइटीज़ बनी होती है। आप किसी भी सोसाइटी का पार्ट बन सकते हो, जस्ट आपको कुछ एक प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ता है जो कि गूगल फॉर्म्स हो गया, इंटरव्यूज हो गए, पर्सनल इंटरव्यू, जीडीज वगैरह, and then you can get selected into that particular society. तो लाइक आपको सोसाइटीज़ ज्वाइन करनी चाहिए एंड जनरली आपको SRCC कॉमर्स डिपार्टमेंट से बिलोंग करता है तो जनरली आपको वैसे सोसाइटीज़ भी मिल जाती है कि like finance and investment society होगी, कॉमर्स एसोसिएशन होगी, इकोनॉमिक्स सोसाइटी होगी, तो लाइक इनसे रिलेटेड सोसाइटी तो है ही।
बट अगर आपका कुछ एक्स्ट्रा एक्टिविटी में इंटरेस्ट है, फॉर एग्जांपल हिंदी में इंटरेस्ट है, इंग्लिश में इंटरेस्ट है, तो लाइक आपको डिबेटिंग सोसाइटी मिल जाएगी, हिंदी से रिलेटेड भी सोसाइटी मिल जाएगी। एंड अगर आपका कुछ कल्चरल एक्टिविटीज़ में इंटरेस्ट है तो आपको ड्रामा सोसाइटी मिल जाएगी, आप वो ज्वाइन कर सकते हो। डांसिंग सोसाइटी मिल जाएगी, लिखने में शौक है तो राइटिंग सोसाइटी मिल जाएगी, क्विज में शौक है तो आपको क्विज सोसाइटी भी मिल जाएगी। अगर आपको सोशल वेलफेयर करना है तो एनएसएस होगी, रोटरेक्ट होगी, इनेक्टस होगी, ये सोसाइटीज़ भी मिल जाएगी। तो लाइक आपको हर टाइप की सोसाइटी मिल जाएगी आपके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग, एंड आप फिर उसी के अकॉर्डिंग आप अपने इंटरेस्ट वगैरह देख सकते हो एंड एक पर्टिकुलर सोसाइटी को ज्वाइन कर सकते हो। एंड अपने फर्स्ट ईयर के अंदर एक या दो सोसाइटी का पार्ट ज़रूर बनो अगर आपको नेक्स्ट लेवल का एक्सपीरियंस चाहिए। अब बढ़ते हैं हम fest and events. Fest like SRCC का ऐसा फेस्ट होता है लाइक जो किसी college में नहीं होता, जिस लेवल का फेस्ट होता है वो नेक्स्ट लेवल होता है, ठीक है। तो लाइक सबसे महंगा फेस्ट होता है SRCC college का पूरी दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर, जिसमें आपको बजट देखने को मिल जाता है एक से डेढ़ करोड़ दो करोड़ तक के स्पॉन्सर्स वगैरह आए होते हैं एंड उन्होंने इन्वेस्ट किया होता है एंड एक डेढ़ करोड़ का आराम से बजट आपको देखने को मिल जाता है। एंड थ्री या फोर डेज़ का फेस्ट चलता है जिसके अंदर स्टार नाइट्स भी होती है, काफ़ी सारे इवेंट्स होती है, गेम्स होती है, कुछ भी करो अपना टैलेंट दिखाओ, लाइक मज़ा आ जाता है। मैंने तो एक्सपीरियंस नहीं किया, तो वीडियोस वगैरह ही देखी थी, ठीक है। तो लाइक जाएंगे तब देखेंगे, एक्सपीरियंस करेंगे, बट जितना सुना है, जितना वीडियोस वगैरह देख के पता लगा है, यही पता लगा है कि फेस्ट बहुत ज़बरदस्त होती है। अगर मुझे चांस मिला डेफिनेटली मैं तो जाऊंगा, आप भी ज़रूर जाना अगर आप SRCC में आते हो एंड किसी भी college में हो, कोई भी college का जा सकता है वहाँ पर स्टूडेंट। और क्रॉस रोड्स जो इनका सबसे बड़ा फेस्ट होता है एंड हर college का अलग अलग अपना फेस्ट होता है एंड SRCC का क्रॉस रोड क्रॉस रोड होता है जिसके अंदर आपको बड़ी बड़ी पर्सनैलिटीज़ देखने को मिल जाती है। और बिजनेस कॉन्क्लेव होता है जिसके अंदर कपिल शर्मा भी आए हुए हैं एंड क्रॉस रोड्स के अंदर गुरु रंधावा जैसे बड़े बड़े सिंगर्स भी आए हुए हैं। तो लाइक नेक्स्ट लेवल होती है फेस्ट एंड इवेंट्स में, कोई टक्कर नहीं है SRCC को, सभी का नेक्स्ट लेवल फेस्ट होता है। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं जो कि लास्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, प्लेसमेंट एंड इंटर्नशिप्स। क्या बात है प्लेसमेंट्स और इंटर्नशिप्स की। डेफिनेटली प्लेसमेंट्स नेक्स्ट लेवल होती है इस college की, because जो प्लेसमेंट्स का हाईएस्ट पैकेज होता है वो गया हुआ है थर्टी वन लाख पर एनम का भी। लाइक जनरली जाता नहीं है, कभी कभी चला जाता है, ठीक है, because ये स्टूडेंट पर डिपेंड होता है कि कितना कंपनी से ले सकता है वो, कितनी उसके अंदर स्किल्स है। कंपनी स्किल सेट्स वगैरह देखती है स्टूडेंट्स की एंड एक्सपीरियंस होता है उस बंदे के पास तो डेफिनेटली इतना पे कर देती है। तो थर्टी वन लाख का एनुअल पैकेज गया हुआ है मैक्सिमम, जो कि हाईएस्ट रहा है shri ram college of commerce का। एंड ऑन एन एवरेज अगर हम बात करें तो एट लाख के आसपास एवरेज पैकेज रहता है एंड जनरली ट्वेंटी लाख तो चला ही जाता है हर साल। तो लाइक आपको काफ़ी अच्छी प्लेसमेंट्स देखने को मिल जाती है when compared with the fees structure, because fees structure बहुत ही नॉमिनल है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पंद्रह से तीस हज़ार के बीच में आपका पर ईयर का खर्चा होता है फीस के अंदर। Like generally I guess twenty thousand अभी करंट चल रही है, तो आपको बीस हज़ार रुपये पर ईयर की फ़ीस देनी होती है। एंड रहने खाने पीने का तो अलग ही है, बट जनरली अगर हम बात करें as compared with private universities जिनका पैकेज आता है eight lakh, ten lakh, twelve lakh, और उनकी फ़ीस बहुत ज़्यादा होती है। बट दिल्ली यूनिवर्सिटी में SRCC की फ़ीस बहुत कम है। इन रिटर्न अगर हम पैकेज देखें तो आरओआई काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है, तो बहुत अच्छा पैकेज जाता है। एंड ये तो बात है ही कि सबकी नहीं लगती, तो सबकी नहीं लगती बट लगती है जिनकी बहुत बढ़िया लगती है, ठीक है। And number two, internship. Internship cell भी आपको देखने को मिल जाएगा college के अंदर ही। प्लेसमेंट सेल होता है, इंटर्नशिप सेल होता है, आप वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हो। एंड कंपनीज काफ़ी सारी ऑन बोर्ड आती है एंड आप किसी में भी अप्लाई करके इंटर्नशिप ले सकते हो। प्लेसमेंट सेल में आपको तैयारी करवाई जाती है किस तरह से आपको प्लेसमेंट क्रैक करनी है, ठीक है। तो लाइक इस तरह की प्लेसमेंट और इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज़ आपने आपको देखने को मिलती है। और अगर बात करूँ हॉस्टल की, तो हॉस्टल फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड करता है, बट वही है हॉस्टल सभी को नहीं मिलता। जनरली जो एनसीआर के होते हैं या फिर दिल्ली के आसपास के स्टेट्स होते हैं उनके चांसेस तो बहुत कम होते हैं एज़ कम्पेयर्ड विद जो बाहर वाले स्टेट से आए होते हैं, साउथ से आया होता है कोई, ईस्ट से आया होता है कोई, वेस्ट से आया होता है, उनके चांसेस ज़्यादा है कि उन्हें हॉस्टल मिले एंड सीट्स लिटरली काफ़ी कम होती है, ठीक है। एंड उसकी एक भी कट ऑफ अलग से आती है, तो हॉस्टल में मिलना काफ़ी मुश्किल है। एंड पीजी फ्लैट्स वगैरह का भी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट लगभग सेम ही पड़ता है, बिकॉज हॉस्टल्स भी काफ़ी महंगे हैं। ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ है तो हॉस्टल आपको काफ़ी सस्ते मिल जाएगी। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेवेंटी एटी थाउजेंड पर ईयर का आपका लगता है हॉस्टल का भी, ठीक है। तो और उसकी भी अलग से लिस्ट आती है जैसे मैंने पहले बताया। तो यार that was all about this video. अगर आपको review अच्छा लगा SRCC का एंड आपको ए टू जेड सब कुछ पता लगा तो डेफिनेटली लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जरूर जाना एंड अपने जूनियर्स के साथ भी ये चैनल शेयर करो या फिर अपने बैचमेट्स के साथ भी ये चैनल जरूर शेयर करो ताकि उनकी भी हेल्प हो सके एंड मैक्सिमम अपनी तरफ से मैं वैल्यू एडिशन कर सकूं और तुम्हें A to Z Delhi university के बारे में हर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकूं। और भी किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहिए हो तो do let me know in the comment box, definitely उस पर वीडियोस ले आएंगे। एंड अगर SRCC के स्टूडेंट से review सुनना है आपको तो आई बटन में लिंक आया होगा, डेफिनेटली उससे जाके देखो, बिकॉज मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ SRCC के review पर, जो कि SRCC का college स्टूडेंट है उसी के साथ। तो go and watch that video, definitely उससे भी आपको कुछ ना कुछ नया मिलेगा, ठीक है। तो यार that was all about this video. Do like share and subscribe and फटाफट 3000 को टच करते हैं, काफ़ी पास हैं तो यार करवा दो।
If you are having any question, any doubt, or you didn't understand any concept, whether it's related to boards or JEE NEET, if you are facing any problem while studying, then Filo app is the solution. Clear all your doubts anytime just by doing 3 easy steps. First of all, download this app from the Play Store or App Store. This is the first step, and after downloading this app from the Play Store, just sign in by putting your 10-digit mobile number in the app and you will, you would get login into the app. And just after the second step, just scan your query which you want to ask from the tutor and upload it on the app and submit it. Within 60 seconds, Filo will get connected you live with the tutor and you would get the answers. As you are seeing in the video, the tutor is explaining each and every concept which you have asked from him and he will clarify your every doubt. So what are you waiting for? Go and download this amazing app. Link is given in the description box and get your problem solved within 60 seconds. Use my referral code to get 10% discount. Link is given in the description box. Check it now.